हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Om computer and technical institute में। आज हम आपके लिए लाए हैं ट्रिपल सी परीक्षा के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस। जिन भी स्टूडेंट के एग्जाम दिसंबर में है और वो अपने एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल के माध्यम से कर सकते हैं। आज की क्लास में आपको जितने भी क्वेश्चन कराए जाएंगे सभी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं, तो आप लोग क्लास में शुरू से अंत तक बने रहिएगा। और अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा। और आप लोग इस क्लास के लिंक को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, जिससे और भी स्टूडेंट हमारे चैनल से जुड़ सकें और अपने होने वाले एग्जाम की तैयारी को और बेहतर बना सकें। तो आइए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। तो क्लास स्टार्ट करने से पहले आप लोग इस क्लास के लिंक को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। पहला क्वेश्चन है आपका, वी एल एस आई किस पीढ़ी से संबंधित है? आपको बताना है कि वी एल एस आई किस पीढ़ी के से संबंधित है। Option A first generation, option B fourth generation, option C third generation, option D fifth generation. तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो आप सभी लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करें। जिसको भी क्वेश्चन का आंसर पता है वो अपने आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी फोर्थ जनरेशन। चौथे पीढ़ी के कंप्यूटर से आपके वी एल एस आई का संबंध है। अब यहाँ क्वेश्चन में पूछ सकता है इसका पूर्ण रूप क्या होता है, तो इसका पूर्ण रूप होता है वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन। ये इसका पूर्ण रूप होता है, इसको भी आपको याद रखना है। फिफ्थ जनरेशन के कंप्यूटर में किसका यूज किया गया था, ये भी आपसे क्वेश्चन में पूछ सकता है। तो इसमें यूज किया गया था यू एल एस आई, इसका पूर्ण रूप होता है अल्ट्रा लार्ज स्केल इंटीग्रेशन। ये इसका पूर्ण रूप होता है। ये आपका फिफ्थ जनरेशन के कंप्यूटर में यूज किया गया था। फर्स्ट जनरेशन के कंप्यूटर में किसका यूज किया गया था, तो आप बताएंगे वैक्यूम ट्यूब। वैक्यूम ट्यूब का यूज फर्स्ट जनरेशन के कंप्यूटर में किया गया था। थर्ड जनरेशन में, तो थर्ड जनरेशन में आपका आईसी का यूज किया गया था, आईसी। इसका पूर्ण रूप होता है आपका इंटीग्रेटेड सर्किट।
इंटीग्रेटेड सर्किट होता है इसका पूर्ण रूप। और आपका बचता है सेकंड जनरेशन। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए सेकंड जनरेशन में किसका यूज किया गया था। जिसको भी पता है अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करें। सेकंड जनरेशन आपको बताना है तो आप बताएंगे ट्रांजिस्टर का। ट्रांजिस्टर का यूज सेकंड जनरेशन के कंप्यूटर में किया गया था। तो ये टोटल आपके पांच जनरेशन है जो आपको याद रखना है। फर्स्ट जनरेशन में वैक्यूम ट्यूब का यूज किया गया था, सेकंड जनरेशन में ट्रांजिस्टर का यूज किया गया था, थर्ड जनरेशन में की बात करें तो इंटीग्रेटेड सर्किट यानी आईसी का यूज किया गया था, और फोर्थ जनरेशन में आपके वीएलएसआई का यूज किया गया था, और फिफ्थ जनरेशन में आपके यूएलएसआई का यूज किया गया था। तो ये सबके फुल फॉर्म भी आपको याद रखने हैं। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। यूपीआई का फुल फॉर्म क्या है? आपको बताना है कि आपको यूपीआई का पूर्ण रूप क्या है। तो आपके नीचे चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से आपको बताना है कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो आप सभी लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करें। जिसको भी क्वेश्चन में का आंसर पता है वो अपने आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। तो यूपीआई का पूर्ण रूप होता है आपका ऑप्शन डी सही है, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस। अब यहाँ क्वेश्चन में पूछ सकता है यूपीआई किसके द्वारा लॉन्च किया गया था, तो यूपीआई को एनपीसीआई द्वारा लॉन्च किया गया था। अब यहाँ क्वेश्चन में पूछ सकता है एनपीसीआई का पूर्ण रूप क्या होता है, तो इसका पूर्ण रूप होता है national payment national payments corporation of India. इसके द्वारा एनपीसीआई को लॉन्च किया गया था। यहाँ एक क्वेश्चन और भी पूछ सकता है, भीम, भीम का पूर्ण रूप क्या होता है? आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए। जिसको भी पता है वो अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करें। भीम का पूर्ण रूप आपको बताना है। तो इसका पूर्ण रूप होता है भारत इंटरफेस फॉर मनी। इसको भी याद रखना है आपके लिए, ये भी आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार आपके एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है। एक फुल फॉर्म और कई बार आपके एग्जाम में पूछा गया है एम एम आई डी, इसका पूर्ण रूप क्या होता है? तो इसका पूर्ण रूप होता है आपका मोबाइल मनी आइडेंटिफायर।
इसको भी याद रखना है। और कभी-कभी क्वेश्चन में देता है कि एम एम आई डी कितने डिजिट के होते हैं, तो ये आपके सेवन डिजिट के होते हैं, इसको भी आपको याद रखना है। ये भी आपके एग्जाम में कई बार पूछा गया क्वेश्चन है। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। निम्न में से कौन एक पॉइंटिंग डिवाइस नहीं है? आपको बताना है इसमें से कौन एक पॉइंटिंग डिवाइस नहीं है। Option A mouse, option B light pen, option C scanner, option D joystick. तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो आप सभी लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करें। जिसको भी क्वेश्चन का आंसर पता है वह अपने आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। और आप सभी लोग इस क्लास के लिंक को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, जिससे और भी स्टूडेंट हमारे चैनल से जुड़ सकें। और अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा। आज की क्लास में आपको जितने भी क्वेश्चन कराए जा रहे हैं सभी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं, तो आप लोग क्लास में शुरू से अंत तक बने रहिएगा। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी स्कैनर। स्कैनर आपका एक पॉइंटिंग डिवाइस नहीं है। अब आते हैं आपका अगले क्वेश्चन पे। डीवीडी का आविष्कार कब हुआ? आपसे क्वेश्चन में पूछा गया आपके जो डीवीडी हैं इसका आविष्कार कब हुआ था? ऑप्शन ए उन्नीस सौ पंचानवे, ऑप्शन बी उन्नीस सौ छियालीस, ऑप्शन सी उन्नीस सौ अट्ठानवे, ऑप्शन डी उन्नीस सौ नवासी। तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो आप सभी लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करें। जिसको भी क्वेश्चन का आंसर पता है वह अपने आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए उन्नीस सौ पंचानवे। उन्नीस सौ पंचानवे में आपके डीवीडी को रिलीज किया गया था, यानी उसको आविष्कार किया गया था। अब यहाँ क्वेश्चन में पूछ सकता है डीवीडी का पूर्ण रूप क्या है, तो आप सभी लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करें। जिसको भी पता है वो अपने आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। डीवीडी का पूर्ण रूप आपको बताना है, तो इसका पूर्ण रूप होता है आपका डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क। ये आपके डीवीडी का पूर्ण रूप होता है। और यहाँ क्वेश्चन पूछ सकता है डीवीडी की कैपेसिटी कितनी होती है, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए आपके जो डीवीडी है उसकी कैपेसिटी कितनी होती है। अगर आपसे क्वेश्चन में पूछ ले डीवीडी और डीवीडी की जो कैपेसिटी होती है वो कितनी होती है, तो आप बताएंगे फोर पॉइंट सेवन जी बी। ये आपकी डीवीडी की कैपेसिटी होती है, इसकी स्टोरेज क्षमता होती है। आप अपने डीवीडी में फोर पॉइंट सेवन जी बी तक के डेटा को स्टोर करके रख सकते हैं। और सीडी जो होती है जिसका पूर्ण रूप क्या होता है, कॉम्पैक्ट डिस्क। कॉम्पैक्ट डिस्क इसका पूर्ण रूप होता है। और इसकी जो कैपेसिटी होती है वो आपकी सात सौ एम बी होती है।
और जो आपकी डीवीडी होती है उसकी चार दशमलव सात जी बी होती है। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। यूनिक्स में किसी फाइल का प्रिंट प्राप्त करने के लिए किस कमांड का इस्तेमाल किया जाता है? आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है कि अगर आप यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम का यूज करते हैं और उसमें आप किसी भी फाइल को प्रिंट प्राप्त करना चाहते हैं तो उसके लिए आप कौन से कमांड का यूज करेंगे? तो आपके नीचे चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से आपको बताना है कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो आप सभी लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करें। जिसको भी क्वेश्चन का आंसर पता है वह अपने आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ऑप्शन बी आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। एल पी आर कमांड का यूज करते हैं हम यूनिक्स में किसी भी फाइल को प्रिंट प्राप्त करने के लिए। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। लिंक्डइन कब लॉन्च किया गया? आपको बताना है कि लिंक्डइन को कब लॉन्च किया गया था। Option A 2003, option B 2005, option C 2002, option D 2004। तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो आप सभी लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करें। जिसको भी क्वेश्चन का आंसर पता है वो अपने आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 2003। 2003 में आपके लिंक्डइन को लॉन्च किया गया था। अब यहाँ क्वेश्चन में पूछ सकता है आपसे कि लिंक्डइन के फाउंडर कौन है। लिंक्डइन के फाउंडर कौन है आपको बताना है। तो जिसको भी पता है वो अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करें। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। तो इसके फाउंडर हैं रीड हॉफमैन, इसको आपको याद रखना है। ये आपके लिंक्डइन के फाउंडर हैं और इसको कब लॉन्च किया गया था? तो 2003 में। अगर पूरा सन पूछेगा तो आप बताएंगे 5 मई 2003। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। ऑपरेटिंग सिस्टम निम्न में से किन फाइलों की जानकारी को टेबल में रखता है? आपसे क्वेश्चन में पूछा गया कि आपके जो ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं वह किन फाइलों की जानकारी को अपने टेबल में रखते हैं। तो आपके नीचे चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से आपको बताना है कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो आप सभी लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करें। जिसको भी क्वेश्चन का आंसर पता है वो अपने आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option C file allocation table. ये आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। इसको शॉर्ट फॉर्म में हम लिखते हैं एफ ए टी। कई बार इसका पूर्ण रूप आपके क्वेश्चन में पूछा गया तो इसका पूर्ण रूप यही होता है फाइल एलोकेशन टेबल। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। डेस्कटॉप में सबसे नीचे पट्टी को क्या कहते हैं? आपसे क्वेश्चन में पूछा गया कि आपके डेस्कटॉप में जो सबसे नीचे पट्टी होती है उसको क्या कहते हैं। आप जब भी कंप्यूटर ऑन करेंगे तो आपके स्क्रीन पे इस तरीके से बनता है। ये जो नीचे वाली पट्टी होती है इसको हम क्या कहते हैं, यही आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है। आप देखेंगे तो आपके स्क्रीन पे ऐसे छोटे-छोटे चित्र बने होते हैं। ये जो नीचे वाली पट्टी होती है इसको हम क्या कहते हैं, टास्क बार कहते हैं।
तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी टास्क बार। और ये जो आपके छोटे छोटे ग्राफिक्स दिखाई देते हैं इनको हम आइकन कहते हैं। अब यहाँ क्वेश्चन में पूछ सकता है टास्क बार को हम कहाँ नहीं सेट कर सकते हैं, तो ये आपका बाय डिफ़ॉल्ट बॉटम नीचे की साइड में होता है, इसको आप राइट साइड में कर सकते हैं, टॉप ऊपर भी कर सकते हैं, लेफ्ट साइड में भी आप कर सकते हैं, बट इसको हम सेंटर यानी बीच में बीच इसको हम सेट नहीं कर सकते हैं। तो आपको ये भी याद रखना है कि अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है कि टास्क बार को कहाँ नहीं सेट किया जा सकता है तो आपका आंसर होगा सेंटर में। अब आते हैं आपको अगले क्वेश्चन पे। ब्लू रे डिस्क की अधिकतम स्टोरेज क्षमता कितनी होती है? आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है कि आपके जो ब्लू रे डिस्क होते हैं उसकी जो स्टोरेज क्षमता होती है वो कितनी होती है। ऑप्शन ए बीस जी बी, ऑप्शन बी पंद्रह जी बी, ऑप्शन सी पचास जी बी, ऑप्शन डी तीस जी बी। तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो आप सभी लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करें। जिसको भी क्वेश्चन का आंसर पता है वो अपने आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। और आप लोग इस क्लास के लिंक को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, जिससे और भी स्टूडेंट हमारे चैनल से जुड़ सकें। आज की क्लास में आपको जितने भी क्वेश्चन कराए जा रहे हैं सभी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं, तो आप लोग क्लास में शुरू से अंत तक बने रहिएगा। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी पचास जी बी। आपके जो ब्लू रे डिस्क होते हैं ये इसमें आपके दो लेयर होते हैं, सिंगल लेयर और डबल लेयर। सिंगल लेयर में आपके पच्चीस जी बी डेटा स्टोर होते हैं और जो डबल लेयर होते हैं उसमें आपके पचास जी बी डेटा स्टोर होते हैं। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। कौन सा सॉफ्टवेयर निम्न स्तरीय भाषा को मशीनी भाषा में परिवर्तित करता है? आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है कि इसमें कौन सा सॉफ्टवेयर है जो आपके लो लेवल लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में बदलता है। Option A assembler, option B interpreter, option C compiler, option D none of these. तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो आप सभी लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करें। जिसको भी क्वेश्चन का आंसर पता है वो अपने आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए असेंबलर। ये आपका क्या करता है, लो लेवल लैंग्वेज को मशीनी लैंग्वेज में बदलता है। बाकी आपके इंटरप्रेटर और कंपाइलर का काम होता है हाई लेवल लैंग्वेज को, हाई लेवल लैंग्वेज को क्या करते हैं ये लोग, मशीनी लैंग्वेज में परिवर्तित करते हैं। ये भी याद रखना है आपको। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे।
माइक्रो प्रोसेसर का आविष्कार कब हुआ? आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है आपके जो माइक्रो प्रोसेसर हैं इनका आविष्कार कब हुआ था? ऑप्शन ए उन्नीस सौ तिहत्तर, ऑप्शन बी उन्नीस सौ उन्यासी, ऑप्शन सी उन्नीस सौ इकहत्तर, ऑप्शन डी उन्नीस सौ पचासी। तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो आप सभी लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करें। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी उन्नीस सौ इकहत्तर। अब यहाँ क्वेश्चन में पूछ सकता है आपसे पहला माइक्रो प्रोसेसर कौन सा था, तो आप बताएंगे इंटेल चार हज़ार चार, ये आपका पहला माइक्रो प्रोसेसर का नाम है। ये भी आपको याद रखना है, ये भी आपके एग्जाम में कई बार पूछे गए हैं। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। नई डायरेक्टरी बनाने के लिए किस कमांड का प्रयोग किया जाता है? आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है कि अगर आप एक नई डायरेक्टरी बनाना चाहते हैं तो उसके लिए आप कौन से कमांड का यूज करेंगे। तो आपके नीचे चार ऑप्शन दिए हैं, इसमें से आपको बताना है कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो आप सभी लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करें। जिसको भी क्वेश्चन का आंसर पता है वो अपने आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option D M K D I R. इसका यूज करते हैं हम एक नई डायरेक्टरी को बनाने के लिए। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। संदेश को एनकोड करने की उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं जिसे केवल अधिकृत उपयोगकर्ता ही संदेश को पढ़ सकता है? आपसे क्वेश्चन में पूछा गया कि आपके जो संदेश को एनकोड करने की प्रक्रिया होती है उसे हम क्या कहते हैं जिसे केवल अनधिकृत उपयोगकर्ता ही संदेश को पढ़ सकता है। Option A description decryption, option B privacy, option C encryption, option D none. तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो आप सभी लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करें। अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी इनक्रिप्शन। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। ऑनलाइन वीडियो देखना क्या कहलाता है? आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है कि अगर आप कोई भी ऑनलाइन वीडियो देख रहे हैं तो उसे आप क्या कहते हैं। तो आपके नीचे चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से आपको बताना है कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो आप सभी लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करें। जिसको भी क्वेश्चन का आंसर पता है वो अपने आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। ऑप्शन ए आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। लिब्रे ऑफिस के सभी प्रोग्राम को बंद करने की शॉर्टकट कुंजी कंट्रोल प्लस क्यू है। आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है कि अगर आप लिब्रे ऑफिस में कोई भी प्रोग्राम ओपन किए हैं और अगर आप उस प्रोग्राम को बंद करना चाहते हैं तो उसके लिए आप कंट्रोल प्लस क्यू का यूज करेंगे। Option A true, option B false. तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो आप सभी लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करें। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option A true. Libre office में सभी प्रोग्राम को बंद करने के लिए आप कंट्रोल प्लस क्यू का यूज कर सकते हैं। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे।
सार्वजनिक अस्पतालों के लिए ओ आर एस शुरू की गई। आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है कि पब्लिक हॉस्पिटल के लिए ओ आर एस की सुविधा कब लॉन्च की गई या शुरू की गई? ऑप्शन ए अगस्त 2018, ऑप्शन बी जनवरी 2019, ऑप्शन सी जुलाई 2015, ऑप्शन डी अक्टूबर 2016। तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो आप सभी लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करें। जिसको भी क्वेश्चन का आंसर पता है वो अपने आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी जुलाई 2015। अब यहाँ क्वेश्चन में पूछ सकता है ओ आर एस का पूर्ण रूप क्या होता है, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए इसका पूर्ण रूप क्या है। जिसको भी पता है अपने आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। तो इसका पूर्ण रूप होता है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन सिस्टम। ये इसका पूर्ण रूप होता है ओ आर एस का ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन सिस्टम। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। इम्प्रेस में पेस्ट अनफॉर्मेट टेक्स्ट की लिए कौन सी शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है? आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है कि अगर आप इम्प्रेस में अनफॉर्मेट टेक्स्ट का यूज करना चाहते हैं, पेस्ट अनफॉर्मेट टेक्स्ट का, तो उसके लिए कौन सी शॉर्टकट की का यूज करेंगे? ऑप्शन ए दिया control plus shift plus V, option B दिया control plus alt plus shift plus V, option C दिया control plus alt plus C, option D दिया control plus shift plus P. तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो आप सभी लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करें। जिसको भी क्वेश्चन का आंसर पता है वो अपने आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option B control plus alt plus shift plus V. इसका यूज करते हैं हम किसके लिए? पेस्ट अनफॉर्मेट टेक्स्ट के लिए, याद रखना है आपको। अब यहाँ और भी शॉर्टकट दिए हैं जिसका यूज आप लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस में कर सकते हैं, जैसे control plus shift plus V का यूज किस लिए करते हैं, तो आप बताएंगे पेस्ट स्पेशल के लिए। अगर आप पेस्ट स्पेशल का यूज करना चाहते हैं तो control plus shift plus V का यूज कर सकते हैं। Control plus alt plus C का यूज किस लिए करते हैं, आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए। जिसको भी पता है अपने आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। तो आप बताएंगे कमेंट ऐड करने के लिए। अगर आप कमेंट ऐड करना चाहते हैं तो control plus alt plus C का यूज कर सकते हैं। Control plus shift plus P का यूज किसके लिए करेंगे, तो जिसको भी पता है अपने आंसर कमेंट बॉक्स में बताएं। Control plus shift plus P का यूज किस लिए किया जाता है, जिसको भी पता है अपने आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। तो आप बताएंगे सुपर स्क्रिप्ट के लिए।
सुपर स्क्रिप्ट के लिए control plus shift plus P का यूज करते हैं। और एक पूछ सकता है आपसे सबस्क्रिप्ट, अगर सब स्क्रिप्ट का यूज करना चाहते हैं तो आप बताएंगे control plus shift plus B का यूज करते हैं। ये भी आपको याद रखना है, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक क्वेश्चन और भी पूछ सकता है आपसे साइकिल केस, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसके लिए हम यूज करते हैं शिफ्ट प्लस एफ थ्री का यूज किया जाता है, किसके लिए, साइकिल केस के लिए। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। U F S Unix file system का संक्षिप्त रूप है। आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है कि यू एफ एस का पूर्ण रूप होता है unique file system. Option A true, option B false. तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए ट्रू। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। यहाँ क्वेश्चन और भी पूछ सकता है आपसे, U T F, U T F का पूर्ण रूप क्या होता है? तो इसका पूर्ण रूप होता है आपका यूनिकोड ट्रांसफॉर्मेशन फॉर्मेट, इसको भी याद रखना है आपका। अब आते हैं आपका अगले क्वेश्चन पे। लिनक्स के फाउंडर कौन है? आपको बताना है कि लिनक्स के फाउंडर कौन है। तो आपके नीचे चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से आपको बताना है कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो आप सभी लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करें। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ऑप्शन बी आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अब यहाँ क्वेश्चन में पूछ सकता है रे टॉमलिंसन किसके जनक हैं या किसके फाउंडर हैं? तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए रे टॉमलिंसन किसके फाउंडर हैं। तो आप बताएंगे ईमेल के, ईमेल के फाउंडर कौन है, रे टॉमलिंसन। अब यहाँ क्वेश्चन में पूछ सकता है पहला ईमेल कब भेजा गया था, तो आप बताएंगे 1971 में। अब यहाँ क्वेश्चन में पूछ सकता है ईमेल का पूर्ण रूप क्या होता है, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए ईमेल का पूर्ण रूप क्या है। जिसको भी पता हो अपने आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। ईमेल का पूर्ण रूप आपको बताना है। तो ईमेल का पूर्ण रूप होता है इलेक्ट्रॉनिक मेल, ये इसका पूर्ण रूप होता है, इसको याद रखना है। अब यहाँ क्वेश्चन में पूछ सकता है डब्ल्यू डब्ल्यू के जनक कौन है, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए डब्ल्यू डब्ल्यू के जनक कौन है। तो आप बताएंगे टिम बर्नर्स ली द्वारा डब्ल्यू डब्ल्यू की खोज की गई थी। और यहाँ क्वेश्चन पूछ सकता है इंटरनेट के जनक कौन है, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए इंटरनेट के जनक किसे कहते हैं। तो आप बताएंगे विंट सर्फ।
बिल गेट्स किसे कहते हैं? माइक्रोसॉफ्ट के संस्थापक हैं, ये भी आपको याद रखना है। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। बी आई ओ एस का फुल फॉर्म क्या है? आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है बायोस का पूर्ण रूप क्या है, तो आपको बताना है। नीचे आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से आपको बताना है कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो आप सभी लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करें। तो इसका पूर्ण रूप होता है आपका basic input output system. Option A आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अब बायोस आपके स्टोर कहाँ होते हैं? तो आप बताएंगे रोम में होते हैं। रोम का पूर्ण रूप क्या होता है? तो आप बताएंगे रीड ओनली मेमोरी, ये आपके बायो रैम का पूर्ण रूप होता है। और रैम किस प्रकार की मेमोरी होती है? तो आप बताएंगे अस्थायी मेमोरी होती है। ये भी याद रखना है आपको। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। बैंक में चेक व ड्राफ्ट में निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है? आपसे क्वेश्चन में पूछा गया कि आपके बैंक में जो चेक एवं ड्राफ्ट होते हैं उसमें रीड करने के लिए आप किसका यूज करते हैं? Option A O M R, option B M I C R, option C O C R, option D B C R. तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो आप सभी लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करें। जिसको भी क्वेश्चन का आंसर पता है वो अपने आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option B M I C R. और इसका पूर्ण आपके आगे लिखा गया है, इसको भी याद रखना है। इसका पूर्ण रूप भी आपको याद रखना है। ओ एम आर का पूर्ण रूप भी, एम आई सी आर का, ओ सी आर का और बी सी आर का। ये सभी फुल फॉर्म आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। एम एस डॉस का विकास कब हुआ? आपको बताना है एम एस डॉस का विकास कब हुआ। ऑप्शन है उन्नीस सौ उन्यासी, ऑप्शन बी उन्नीस सौ नब्बे, ऑप्शन सी उन्नीस सौ पचहत्तर, ऑप्शन डी उन्नीस सौ इक्यासी। तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो आप सभी लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करें। जिसको भी क्वेश्चन का आंसर पता है वो अपने आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उन्नीस सौ इक्यासी। उन्नीस सौ इक्यासी में आपके एम एस डॉस को लॉन्च किया गया था। अब यहाँ क्वेश्चन में पूछ सकता है एम एस डॉस का पूर्ण रूप क्या होता है, तो इसका पूर्ण रूप होता है आपका माइक्रोसॉफ्ट डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम। ये होता है आपका एम एस डॉस का पूर्ण रूप। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। यूनिवेक कंप्यूटर को माइक्रोसॉफ्ट कंपनी द्वारा डेवलप किया गया था। आपसे क्वेश्चन में पूछा गया कि आपके जो यूनिवेक कंप्यूटर थे उसे माइक्रोसॉफ्ट कंपनी द्वारा डेवलप किया गया था। Option A true, option B false. तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो आप सभी लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करें। जिसको भी क्वेश्चन का आंसर पता है वो अपने आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी फॉल्स।
अब यहाँ क्वेश्चन में पूछ सकता है आपसे यूनिवेक का पूर्ण रूप क्या है, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए यूनिवेक का पूर्ण रूप क्या है। जिसको भी पता है अपने आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। तो इसका पूर्ण रूप होता है आपका यूनिवर्सल ऑटोमेटिक कंप्यूटर। ये आपका होता है यूनिवेक का पूर्ण रूप। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। डायरेक्टरी को हटाने के लिए इस्तेमाल किया गया कमांड है। आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है कि अगर आप कोई भी डायरेक्टरी हटाते हैं तो उसके लिए आप कौन से कमांड का इस्तेमाल करते हैं। Option A R D, option B remove, option C R M D I R, option D R D I R. तो आपको बताना इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो आप सभी लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करें। जिसको भी क्वेश्चन का आंसर पता है वो अपने आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। आज की क्लास में आपको जितने भी क्वेश्चन कराए जा रहे हैं सभी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग क्लास में शुरू से अंत तक बने रहिएगा। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option C R M D I R. इस कमांड का यूज करते हैं हम डायरेक्टरी को हटाने के लिए। अब आते हैं आपका अगले क्वेश्चन पे। फाइल सिस्टम में एन टी एफ एस का अर्थ है। आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है एन टी एफ एस का आपको अर्थ बताना है। तो आपके नीचे चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से आपको बताना है कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो आप सभी लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करें। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option C new technology file system. ये आपका होता है एन टी एफ एस का पूर्ण रूप। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। उबंटू के फाउंडर कौन है? आपको बताना है कि आपके जो उबंटू ऑपरेटिंग सिस्टम है उसके फाउंडर कौन है। तो आपके नीचे चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से आपको बताना है कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो आप सभी लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करें। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। ऑप्शन ए आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अब यहाँ एक क्वेश्चन और भी पूछ सकता है आपसे, उबंटू को कब लॉन्च किया गया था? तो आप बताएंगे 2004 में। ये भी आपको याद रखना है। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। आईओटी का आविष्कार किसने किया? आपसे क्वेश्चन में पूछा गया कि आईओटी का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था। तो आपके नीचे चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से आपको बताना है कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो आप सभी लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करें। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी केविन एस्टन। और आईओटी शब्द को पहले कब लॉन्च किया गया था ये भी क्वेश्चन में पूछ सकता है। आईओटी का विकास कब हुआ था या किस सन में हुआ था? तो आप बताएंगे 1999। आईओटी का पूर्ण रूप क्या होता है? तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए आईओटी का पूर्ण रूप क्या है। जिसको भी पता हो अपने आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। तो इसका पूर्ण रूप होता है आपका इंटरनेट of things, ये आपके आईओटी का पूर्ण रूप होता है। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। आरपीए का फुल फॉर्म क्या है? आपको बताना है आरपीए का पूर्ण रूप क्या है। तो जिसको भी पता है अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करें। आपके नीचे चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से आपको बताना है कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option C robotic process automation, ये आपका होता है आरपीए का पूर्ण रूप। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। जंप टू लास्ट स्लाइड पर जाने की शॉर्टकट की क्या है? आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है कि अगर आप jump to last edit slide, यहाँ एक ऑप्शन रहेगा एडिटेड स्लाइड पर जाना चाहते हैं तो उसके लिए आप कौन सी शॉर्टकट की का यूज करेंगे? तो आपके नीचे चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से आपको बताना है कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो आप सभी लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करें। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option B alt plus shift plus F five. इसका यूज करते हैं हम jump to last edited slide पर जाने के लिए। अब यहाँ एक शॉर्टकट की और आपसे क्वेश्चन में पूछ सकता है, ऑटोमेटिक स्पेलिंग चेक के लिए कौन सी शॉर्टकट की का यूज करते हैं? तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए। तो इसके लिए यूज किया जाता है शिफ्ट प्लस एफ सेवन का यूज करते हैं, ये भी आपको याद रखना है। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। शब्द के ऊपर लाइन को क्या कहते हैं? आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है कि अगर आप कोई भी वर्ड लिखते हैं और उसके ऊपर लाइन है तो उसको हम क्या कहते हैं? Option A upper line, option B underline, option C overline, option D none of these. तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो आप सभी लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करें। जिसको भी क्वेश्चन का आंसर पता है वो अपने आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी ओवरलाइन। वर्ड के ऊपर अगर इस तरीके का लाइन है तो इसको हम ओवरलाइन कहते हैं, और अगर शब्द के नीचे लाइन होता है तो इसको हम क्या कहते हैं? अंडरलाइन कहते हैं। ये भी आपको याद रखना है, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आई होप आज की क्लास आपको अच्छे से समझ में आई होगी। आज की क्लास में आपको जितने भी क्वेश्चन कराए गए हैं सभी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग क्लास को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन पे कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा। और आप लोग इस क्लास के लिंक को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, जिससे और भी स्टूडेंट हमारे चैनल से जुड़ सकें और अपने होने वाले एग्जाम की तैयारी को और बेहतर बना सकें। तो आज की क्लास यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं अगले क्लास में।